सो गाइस, बात करते हैं यहाँ पे Realme devices के USB debugging के बारे में कि अगर आप लोग के फ़ोन में USB debugging अगर वर्क नहीं कर रहा है तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करेंगे और जो हम Realme का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं वो एंड्रॉयड 12 पे काम कर रहा है। ओके, तो इस टाइप का आप लोग को इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले आप लोग को हम बता देते हैं सिस्टम सेटिंग्स में OTG connection आप लोग इस तरीके से यूज़ करेंगे। यहाँ पे आप लोग का OTG connection आ गया। OTG वगैरह कनेक्ट करना होगा तो यहाँ से आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं। और जैसे कि शुरुआत में हमने आप लोग को बताया था कि हम यूज़ कर रहे हैं Realme का एंड्रॉयड 12 पे काम करने वाला डिवाइस। ओके, ऐसा इसलिए बोला जा रहा है यहाँ पे क्योंकि पहले जो Realme के फ़ोन हुआ करते थे एंड्रॉयड 11 पे जो काम करते थे उनमें आप लोगों को जो है एडिशनल सेटिंग्स मिलता था, अब आप लोग को सिस्टम सेटिंग्स मिलता है। ठीक है, तो आप लोग को यहाँ पे जो है सिस्टम सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा डेवलपर ऑप्शंस। अगर आप लोग को डेवलपर ऑप्शंस देखने को नहीं मिल रहा है तो आप लोग अपने फ़ोन के अबाउट फ़ोन पे जाइएगा, सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे और आप लोग को बिल्ड नंबर पे लगभग 4 से 5 बार टैप करना है। आप लोग के फ़ोन में डेवलपर ऑप्शंस जो रहेगा वो इनेबल हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे हम सिस्टम सेटिंग्स पे क्लिक करते हैं, डेवलपर ऑप्शंस पे क्लिक करते हैं। इसके बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो यहीं पे हमें देखने को मिलेगा USB debugging. ठीक है, एंड उसके जस्ट नीचे में आप लोग को मिलेगा रिवोक USB debugging. ठीक है, तो आप लोग को रिवोक USB debugging पे क्लिक करना होगा और आप लोग को इसको एक बार रिवोक करना होगा। रिवोक करने क्यों बोला जा रहा है कि देखिए अगर ऑलरेडी कोई भी डिवाइस पेयर हो गया आप लोग के फ़ोन से तो सब कुछ क्लीन हो जाएगा एंड आप लोग फिर से USB debugging को ऑन कर लीजिएगा। अब आप लोग का USB debugging जो है काम करना स्टार्ट यहाँ पे कर देगा। ओके, एंड और भी सेटअप्स रहते हैं, जैसे कि आप लोग थोड़ा और स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा डिफ़ॉल्ट USB का सिस्टम एंड यहाँ पे उसके जस्ट मिलेगा USB configuration. Okay, इस पर हम क्लिक करेंगे तो जैसे कि हमने इसमें चार्जिंग सेटअप किया है तो जो भी आप लोग USB लगाते हैं तो आप लोग को अगर मीडिया ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल करना है, पिक्चर ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल करना है, USB करना है, IMDI करना है, तो वो भी आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है, तो जो भी आप लोग को सेटअप करना हो कर सकते हैं। एंड इस सेटअप से आप लोग अपने फ़ोन में USB debugging की प्रॉब्लम को डेफिनेटली यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.